हेलो एवरिवान वागत है आपका टूल लणी एनिमेशन चाल में आज मैं बता हूँ कि आप एनिमेशन में 3D टाइब का एनिमेशन क्रेट कैसे कर सकते हैं इससे पहले कि अगर आप इस चैनल पर नहे हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें इसके अलावे मेरे दो और चैनल है जिन पर मैं होरे स्टोरिज और मोरे स्टोरिज जालता रहता हूँ प्लीज आप उन्हें भी सब्सक्राइब करें लिंक डिस्क्रिप्शन में है सबसे पहले कि आप यह समझे कि जो एनिमेशन है वो एक 2D एनिमेशन शॉर्टवेर है 3D रोटेशन टूल और 3D टांसलेशन टूल हम इस टूल्स का यूज़ कीसी 2D आपजेट को 3D में दिखाने की कोशिस करते हैं जैसे कि यह जो आपजेट है मैंने इसको सिंबल कर लिया है मूवी किलिप में अब जो 3D टूल है वो मूवी किलिप में ही चलता है इसको मैं ग्राफिक करूँगा फिर मैं 3D लूगा तो यह इस पर सो नहीं होता लेकिन जब मैं मूवी किलिप यूज़ करता हूं तब यह इस पर सो होता है मैं इसको ऐसे भी कैसे भी इसको 3D टाइप का बना सकता हूं यह एक illusion create करके देता है जिससे कि हमें यह लगता है कि यह 3D बन रहा है जबकि यह होता ही है 2D अब एनिमेर सीजे चो 2D सौलवेर है इसमें हम 2D को 3D की तरह दिखा सकते हैं लेकिन 3D बना नहीं सकते हैं जैसे कि मैं इसको फ्लैट करता हूं तो देखिए जो दूर की चीज है वो छोटी दिखरी है और जो पास की चीज है वो बड़ी दिखरी है जिसकी बज़े से यह हमें 3D की तरह लगता है लेकिन जब हम इसकी इधर देखते हैं तो 3D में यहां पर अलग से एक रोग दिखा कर दिखाया है उसको 3D नहीं बनाया है मतलब कि यह जो टूल होते हैं वो टूडी को 3D टाइप की तरह दिखाते हैं लेकिन बनाते नहीं है हमें इन्हें अलग से क्रेट करना पड़ता है जैसे कि मैं नियू ले लेता हूं और इसी को कॉपी करके यहां पर पेस्ट कर इसका मैं ग्राफिक कर दूँगा और देखिए यह नौर्मन हो चुका है फिर मैं इसको यहां पर बड़ा करके रख दूँगा यहां पर और इस लेहर को इसके पीछे करूँगा तो यह कुछ इस टाइप का वाल की तरह दिखेगा इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूं और इसको भी नीचे रख देता हूं तो देखे एक वाल की तरह दिखने लग गया है जबकि हमें इसके अंदर यह बनाना पड़ता है तब हमें इसे 3D टाइप का दिखा सकते हैं हमें इसको हटा देता हूं देखे जो यह टूल होता है वह हमें 3D लुक की तरह दिखाता है लेकिन 3D बनाता नहीं है अब यही मैं इसके साथ भी करता हूं तो यह दिखिए इसने इस तरीके से यह बना दिया है और मैं इधर मोड़ूंगा जैसे कि हम किसी का बैग्राउंड बनाते हैं किसी का सिटी बैग्राउंड या फिर किसी का विलेज बैग्राउंड तो उसमें यह काम बहुत अच्छे से आता है जो दूर की चीज़ है उनको छोटा कर देता है और जो पास की चीज़ है उन्हें बढा ताकि लगे कि फुल 3D है जबकि यह 3D होता नहीं है अब 3D क्या होता है वो आप देखिए जैसे कि मैंने मैं इसको हाइट कर देता हूँ और इसे लाता हूँ यहाँ पर तो देखे मैंने इससे create किया है तो यह जब मैं इसे play करूँगा तो यह देखे बिल्कुल 3D की तरह यह play हो रहा है यानि कि जैसे 3D software में circle round होते हैं उसी तरीके से यह दिखा रहा है अब देखे 3D कैसा काम करता है जो आप यह camera देख रहे हैं यह camera इसमें सिर्फ यह single है यानि कि सिर्फ एक ही camera है जिसकी बज़े से यह जो हमें सामने दिखेगा वही यह दिखाएगा अगर मुझे इसको 3D बनाना है तो इस पे मैं 3D tool का use भी कर लूँ जैसे कि मैं इसे use करता हूँ इसको मैं movie clip करूँआ तब यह 3D tool लाता है अगर मैं इस पे use भी करूँ तो यह इस तरीके से flat हो जाता है यानि कि यह 3D बनता नहीं है यह उस flat को 3D type की तरह दिखाता है कि मैं एक object लेता हूँ यानि कि एक character लेता हूँ मैं इस पे 3D use करता हूँ जैसे कि पहले तो मुझे इसको movie clip करना पड़ेगा तो इस पे मैं 3D tool का use करूँआ तो यह इस तरीके से work करेगा लेकिन 3D type की तरह हर पार्ट इसके नहीं दिखाएगा जैसे कि back, front और middle जितने भी पार्ट होते हैं मैं इसको hide कर देता हूँ और इसको ओके देखे मैंने इसको movie clip करके 3D use किया था तो इसके अंदर जो भी मैंने motion create किया था वो सब यहां से hide हो चुका है जबकि जो मैंने create किया था वो इस तरीके का था तो आप जब भी इसको movie clip करते हैं और फिर इस पे 3D release करते हैं जो भी हम इसके अंदर animation करते हैं वो चला जाता है यह इसका नुकसान भी है लेकिन इससे हम 3D tag का animation create नहीं कर सकते और यह देखी कि जब मैं इसके अंदर जाता हूं तो यह देखी कि मैंने इसको animate किया है यानि मैंने इसको बनाया है तब यह 3D type का दिख रहा है इसमें animate में ऐसा कोई option नहीं है ना ही ऐसा कोई feature है जो 2D को एक एकदम से 3D की तरह बना सके हम उसको frame by frame करके 3D बना सकते हैं जैसे कि मैं blender में जाता हूं तो यह देखी कि मैंने यह create किया है मैं इसको move करता हूं तो यह इस तरीके से 3D की तरह दिखाई देता है और मैं चाहूं यहां पर भी कुछ भी create कर सकता हूं और मैं चाहूं यहां पर भी कुछ भी बना सकता हूं इसके मैं चाहूं यहां पर कुछ भी बना सकता हूं यानि कि जो इसके अंदर camera है वो four sided है और इसमें three side camera work करता है इसलिए हम इसको 3D direction में यानि की हर 3D direction में इसको create कर सकते हैं जबकि Animated CC में सिर्फ single camera होता है और इसमें सिर्फ जो हमें दिखाई दे रहा है हम सिर्फ उसी को ही edit कर सकते हैं और उसी को हम बना सकते हैं अब यह देखे मैंने इसको इस तरह के से बनाया है मैं यह file दे दूँगा आपको अपने टेलिग्राम चैनल पर आप देख लेना कि यह किस तरह की से बनाया है मैं इसको 3D की तरह move कैसे करें यह बताऊँगा तो सबसे पहले हम इसके दर जाते हैं और मैंने इन सभी को अलग-अलग symbol बना रखा है यानि कि यह जो जितने भी parts है इसके इन सभी के symbol बने हुए हैं और अलग-अलग layers पर divide हैं अब जो head है इसके अंदर भी मैंने 3D के लिए जो 3D effect है उसके लिए मैंने इन सभी parts को अलग-अलग कर रखा है यानि कि ears को अलग रखा है जो hairs है इनके भी 3 parts कर रखे हैं मैंने, eyebrows को भी अलग-अलग रखा है जो eyeball है इसको भी जो white बाला है उसको भी nose को भी अलग, lips को भी अलग और जो यह face है इसको भी अलग, जो इसके पीछे ear आ रहा है उसको भी अलग यानि कि हर एक चीज का मैंने सिंबल बना रखा है ताकि मैं जब मुझे 3D की जूरूत पड़े यानि कि इसको रोटेट करने की जूरूत पड़े तो मैं इसको दिखा सकूँ इसलिए मैं इसको अलग से क्रेड करके रख रहा हूँ और मैंने इन सबी को अलग अले लेट पर रखा है अब देखिए अब इसमें करना क्या है तो सबसे पहले हम यहां पर मैं यहां पर लगाता हूँ 10 पर 20, सब यह पर मैं 20 लगा लेता हूँ और इसको थोड़ा सा मूव करेंगे सामने की तरफ ताकि लगे कि यह दीरे से हमारी सामने की तरफ देख रहा है तो सबसे पहले जो इसकी आई बोल है उसको सामने सेट करते हैं इन दोनों को और इसको भी हम इस तरीके से रख देंगे इसको हलका सा इधर करेंगे और इसको भी इधर रख देते हैं मतलब आईस के बीच में रखेंगे इसको भी और जो पीछे के यहर है उसको बहार निकालेंगे इतना हम बहार निकालते हैं इसको थोड़ा सा अंदर की तरफ कर देंगे इस तरह की से पिछका देते हैं और जो इसके जो फेस है इसको अंदर की तरफ हलका सा कर देना है यहाला हेर है इसको पीछे कर देंगे इस तरह के साथ इसको पिछकाना है तब यह होगा फिर इसको भी हम जहां पर इस तरह के से कर देंगे और इसको भी यहां पर इसको हलका सा रोटेट करके जहां पर मैच कर देते हैं फिर और के साथ इसको बाहर निकालेंगे और उपर वाले से मैच करेंगे यहाँ पे इसके साथ थोड़ा सा अंदर की तरफ करना है अब इसको भी इधर रख देते हैं अब यह देखे मैंने इसको इस तरीके से क्रेट किया है इसको भी यहाँ पर रख दिया है फिर मैं यहाँ पर क्लासिक ट्यू लगाता हूँ तो यह इस तरीके से सामने देखेगा, चैसकी नोस भी हम थोड़ी सी अंदर की तरफ कर देखे, तो देखे, ऐसा लग रहा है कि यह हमारे सामने देख रहा है, लेकिन अभी भी यह थोड़ा सा पिछका हुआ है, तो इसके हैड को थोड़ा सा हम इस तरीके से अर्जिस कर देत तो यह लग रहा है कि यह हमारे सामने देख रहा है इसके frame को हम बढ़ाते हैं हम इसको कर दिंगे 10 तक इसके जो back hair है इसको भी हम यहां से हलकासा पीछह कर देते हैं इसको भी यहां से हलकासा पीछे अब इसके बाद इसका जो face है वो उपर देखना चाहिए तो इसके लिए हम थोड़ा सा gap छोड़ेंगे फिर यहां से हम 30 से start करेंगे इसके face को उपर ले जाने के लिए 30 से हम फिर 40 तक की लगाते हैं यहां से इसकी nose है वो उसे हम इस तरीके से टेड़ी करेंगे और उपर कर देंगे इसकी eyeball है इसे भी उपर कर देंगे फिर इन दोनों को यानि कि इन चारों को select करके उपर ले जाएंगे इसकी eyebrow को जादा उपर कर देंगे इसके lips है उन्हें भी जो nose है उसके पास रखेंगे इसके जो यह वाला part है यह नीचे से थोड़ी कहते हैं इसको इस तरीके से adjust कर देना है पूरे head part को select करके थोड़ा सा नीचे रख देना है ताकि गर्दल से attach लगे इसको नीचे कर देंगे हलका सा इस hair को अंदर की तरफ कर देंगे और बाहर की तरफ हलका सा निकाल देंगे इसको अंदर कर देते हैं इसको भी नीचे कर देंगे इसको थोड़ा सा उपर कर देना है इसको इधर से नीचे यहां से भी हलका सा नीचे कर देते हैं और यहां से बाहर की तरफ कर दीए अब यह देखिए मैं इस पर एक लासिट्री लगाता हूँ इसको रीचे कर देते हैं देखे तो यह इस तरीके से बनेगा इसको इधर कर देते हैं इसको ऊपर करते है थोड़ा सा और इसको भी इस तरफ करके यहां पर रख देंगे इसको टेड़ा करना है थोड़ा सा इसकी नोस को भी ऊपर ले जाएंगे अब देखे यह साइड की तरफ देख रहा था फिर यह सामने देखा फिर यह उपर देखा अब यह यहां से वापस नीचे देखेगा फिर साइड की तरफ देखेगा यहां पर की लगा देते हैं और इस वाली की को जो सामने की तरफ देख रही है इस वाली की को सेलेक करके यहां पर रख देंगे और जो इसका क्लासिट्यून है उसको उटा देते हैं और यहां पर लगा देते हैं देखे सामने देखा उपर देखा फिर नीचे देखा मतलब सामने देखा फिर यहां पर की लगा कर वापस साइड की तरफ देखेगा इस वाली की को हम यहां पर रख देते हैं और यहां पर एक प्लासिट्री लगाते हैं इस वाली को हटा देते हैं ओके तो यहां से यह इतना बन जाता है हम इसको रखते हैं 120 तक इसको सिंक्रिन राइस कर देते हैं और बाहर जाते हैं अर बहार भी उतनी की लगानी है, जितनी की सह hmm ने इसके head में लगाई है ठीक है अम इसके बहार जाते हैं पहले देखते कि इसके 10 पे लगह H तो हम यहाँ पर 10 पिक की लगाएंगे और इसके जो बॉड़ी है उसको हलका सा अंदर की तरफ बैंड करेंगे यानि अंदर करेंगे यहां से थोड़ा सा निकाल देते हैं इधर से सेट करते हलका सा इसको अंदर की तरफ कर देंगे इसको इससे मैच कर देना है इसको हम रखेंगे एधर और के साथ इसको यहां पर रख देना है तो यह देखते हैं किस तरीकी जो ना अब इसको भी हम थोड़ा सा पीछे ले जाकर यहां पर सेट कर देंगे और इन दोनों को पीछे ले जाना है यहां पर सेट कर देना है फिर लगाने हैं यहां पर क्लासिक ट्वीन फिर इसको थोड़ा सा पीछे कर देते हैं इसकी जो नक है उसमें मुवमेंड नहीं होनी तो हम इसको भी इधर कर देंगे यहां से जो इसके हैं दोनों को सेलेक कर लेते हैं और इसको दोनों हैंड्स को हम थोड़ा सा बाहर की तरफ निकालेंगे इसको भी बाहर की तरफ निकाल देते हैं देखे सामने देखा मतलब की साइड में देख रहा है फिर सामने देखेगा फिर उपर देखेगा तो जहां से ये उपर देख रहा है यानि यहां से 30 से 40 तक जितनी भी कीस है हम इसे लगा देते हैं यहाँ पर लगाते हैं 30 पर फिर लगाते हैं 40 पर अब इस वाली कीपर हम इसके जो बोड़ी पार्ट है उसको उपर की तरफ करेंगे पहले इसको उपर की तरफ करते हैं फिर इन दोनों को सेलेक्ट करके यानि कि जो ये पार्ट है इसके इन दोनों को सेलेक्ट करके उपर की तरफ कर देते हैं और यहां से थोड़ा सा अंदर की तरफ खिसका देते हैं ये भी उपर की तरफ, इन दोनों हैंड्स को भी उपर की तरफ कर देंगे, और इन दोनों को थोड़ा सा बाहर की तरफ निकाल देंगे, अब लगाते हैं दर क्लासिक ट्वी, इसके जो legs हैं उनको भी हम move करेंगे, यहां पर इससे भी legs को select कर लेते हैं, heads को unselect कर लेंगे, यहां पर इसको इस तरह के से adjust कर देते हैं, अब इनकी कीज को यहां पर रखना है, यानि कि मैं इनकी पर जाता हूं तो इनकी shape वापिस वैसे हो जाती है, और यहां पर अलग तो जो इनके कीस है उनको यहां पर रख लेंगे तो इसके लिए पहले यहां पर जाते हैं और इन लेक्स को सेलेक्ट करते हैं फिर सिफ एफ सिक्स के बाद एफ सिक्स लगा देना है यहां पर भी एफ सिक्स लगा देते हैं और लगाते हैं क्लासिक ट्वी देखे, same वही हो गया, अब यहाँ पर इन legs को हमें उपर ले जाना है, यहाँ कि help का आसा उपर करना है और इधर adjust कर देते हैं, तो यह देखे, इस तरीके से यह animation बनेगा, अब यहाँ से यह उपर देखेगा, मतलब अब यहाँ से यह नीचे देखेगा, 54 से 63 तब, तो यहाँ से 64 से 63 पर जाते हैं, और यह जो सामने देख रहा है, यानि कि यह वाली की हम यहाँ पर लगा देगे, फिर इस वाली classic twin को remove कर देते हैं, और फिर यहाँ पर अच्छा देखे, आप जब यह select कर दे तो कुछ select नहीं होता, तो इसके लिए आप यहाँ डबल क्लिक करिए, तो सारी layer select हो जाती है, फिर right click करके classic twin लगा देजिए, तो यह इस तरीके से होगा, इसको सभी जो layer से उनको select करके synchronize कर देते हैं, ओके नीचे देखा, अब यह बगल में देखेगा, तो इसके लिए, जहाँ से start हो रही है, वहाँ से हम इसे भी start करेंगे, यह start हो रही है 78 से, और 86 तक, यहाँ पर 78 से, 86 तक की लगाएंगे, और front वाली की यहाँ पर होने चाहिए, तो हम सभी की सको front वाली, यानि जो first वाली की होती है, उसे हम यहाँ रखेंगे, फिर यहाँ पर classic twin लगा देते हैं, फिर यहाँ पर सभी को select करके synchronize कर देंगे, तो अब देखिए, यह हलका सा हम इसमें 3D टाइप का बना सकते हैं, अगर आप बनाना चाहिए, तो character को, इसको मैं control एंटर प्रेस्कता हूं, तो देखिए, इस तरीके से यह हलका सा 3D टाइप का look देगा हमें, अब हमें इसके अंदर उतना रखना है, जितना इसके head के अंदर है, यानि कि इतनी हमें frame रखनी है बाहर, जितनी इसके head के अंदर है, इसके head के अंदर हम रखेंगे, वन हेंडर तक तो हम बाहर भी इसको वन हेंडर तर रखते हैं फिर अब इसको प्ले करके दिखते हैं कंट्रोल एंडर प्रेस करेंगे तो यह इस तरही के से प्ले होगा आई होप आपको इस टुटर अच्छा लगा होगा और समझ में भी आया होगा अगर आपको कुछ डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं मैं जरूर रिपलाई दूँगा आप मुझे इस्टेग्राम या टेलीग्राम पर भी कॉंटेक्ट कर सकते हैं लिक डिस्क्रिप्शन में हैं थेंक्यू एंड पाय फिर मिलते हैं नेक्स्ट टिरूर में